समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav आज कन्नौज में रहेंगे। कन्नौज में वो जो सराय प्रयाग में कप्तान सिंह महाविद्यालय में उनकी मूर्ति का अनावरण करेंगे। कप्तान सिंह समाजवादी पार्टी के फाउंडर मेंबर रहे हैं, विधायक रहे हैं और ऐसे में कन्नौज समाजवादी पार्टी का मजबूत गढ़ रहा है। हालांकि पिछले कुछ चुनावों में लगातार यहाँ जो परफॉर्मेंस है समाजवादी पार्टी का वो बेहतर नहीं रहा है, लेकिन सपा को पूरी उम्मीद है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से समाजवादी पार्टी यहाँ बेहतर परफॉर्मेंस करेगी। और इसके लिए आप देख सकते हैं कि akhilesh yadav की यहाँ एक बड़ी जनसभा है, वो यहाँ से संबोधित करेंगे। और akhilesh yadav हों या डिंपल यादव हों, उनका कन्नौज से भावनात्मक लगाव रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए अ, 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 यादव जी आपसे बात करेंगे, किस तरीके से पूर्व विधायक हैं, क्या रहने वाला है कार्यक्रम की, क्या रूपरेखा रहने वाली है, आपके पिताजी का ही मूर्ति का अनावरण होना है,
जी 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 जी। स्वर्गीय यहाँ के फर्रुखाबाद कन्नौज के ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश के बड़े नेता रहे मेरे पूज्य पिताजी स्वर्गीय कप्तान सिंह यादव जी, उनकी मूर्ति का अनावरण होना है आज। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय akhilesh yadav जी, तो यहाँ की हमारी लोकप्रिय सांसद रही श्रीमती डिंपल यादव जी, ये दोनों लोग इस कार्यक्रम के चीफ गेस्ट हैं। और माननीय कप्तान सिंह यादव, जिन्होंने हमेशा यहाँ के लोगों को, किसानों की आवाज़ बने, वो गरीबों की आवाज़ बने, उन्होंने जिस तरीके से लड़ाई लड़ने का काम किया, आज उन्हीं की प्रेरणा प्रेरणा से हम लोग कार्यक्रम का जो बड़ा भव्य आयोजन सराय प्रयाग।
क्या लग रहा है कि कन्नौज से बहुत ज़बरदस्त लगातार उनका, अ, चाहे वो आप यहाँ पिछले विधानसभा चुनाव में 3 में से 2 सीटें समाजवादी पार्टी ने गंवा दी, लेकिन कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी को लगता है कि यहाँ बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं और रहा भी है रिकॉर्ड। तो अरविंद जी, आप खुद पूर्व विधायक रहे हैं, क्या लग रहा है 2022 के मद्देनजर कैसी तैयारियां हैं सपा की?
हम लोग लगातार जो मिशन हमारा 2022 उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार को बनाने का है, उत्तर प्रदेश में akhilesh yadav जी को मुख्यमंत्री बनाने का हम लोगों का संकल्प और सपना है, उसी की तैयारी के तहत कन्नौज की इस बार 22 में विधानसभा की तीनों सीट हम लोग जीतने का काम करेंगे। पिछली बार आपने भी देखा किस तरीके से माननीय देश के जो प्रधानमंत्री यही हमारे विधानसभा के अंदर गुरसहायगंज में यहीं पे आए थे और यहाँ पर किसानों के लिए बोल के गए थे पाँच पाँच लाख रुपए का उनका कर्जा जो है वो बैंकों का माफ़ करेंगे और तमाम बड़ी बड़ी योजनाएं उन्होंने यहाँ पर लॉन्च करने की यहीं भी बात की थी हमारी विधानसभा के अंदर, लेकिन पब्लिक यहाँ की पूरा का पूरा ठगा अपने आप को महसूस कर रही है। जो माननीय प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश के चाहे नेता रहे हों चाहे देश के बड़े नेता रहे हों, चूँकि माननीय akhilesh yadav जी का यहाँ ये क्षेत्र है, उनको घेरने के लिए पूरे देश के नेता प्रधानमंत्री से लेकर और पूरे प्रदेश के नेता यहाँ पर आए। इस तरीके से जनता को गुमराह करके और यहाँ पर जो है जनता को सपने लंबे लंबे दिखाए थे उन्होंने।
यानी तो आपको लग रहा है कि 2022 में एक बार फिर से समाजवादी पार्टी अपने इस किले पर बेह-, पूरी तरह से सपाई झंडा फहराएगी समाजवादी,
निश्चित निश्चित है, विधानसभा छिबरामऊ का बोगड़ है, समाजवादियों का इतिहास रहा है। हमारे पिताजी स्वर्गीय कप्तान सिंह यादव रहे हों, यहाँ सत्ता में हम रहे हों, हमने इस विधानसभा छिबरामऊ को एक आदर्श विधानसभा के रूप में स्थापित करने का काम किया। हमने हमने बड़े बड़े यहाँ पर पावर हाउस बनाए बिजली के, दवाई के लिए जो गरीबों के इंतजाम नहीं थे हॉस्पिटल के, सौ सैया का हमने छिबरामऊ में गरीबों को बहुत बड़ा हॉस्पिटल देने का काम किया। लेकिन दुर्भाग्य ये रहा यहाँ की जनता के साथ जो धोखा हुआ है कि इतना बड़ा हॉस्पिटल और बिजली घर पावर हाउस देने के बाद सड़कों का निर्माण कराया, पुलों का निर्माण कराया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के यहाँ के नेता, चाहे माननीय सांसद यहाँ के हों, चाहे यहाँ की माननीय विधायिका महोदया रही हों, लगातार वो झूठ पे झूठ बोल रहे हैं, झूठ की राजनीति।
यानी झूठ की राजनीति से। एक बड़ा तस्वीर में देख रहा हूँ कि तमाम जो पोस्टर आपके लगे हुए हैं वो फटे पड़े हुए हैं, तो क्या यहाँ के चर्चा चल रही थी कि ये कुछ लोगों ने फाड़ दिए, ये कोई राजनीतिक साजिश है या क्या लगता है, किस तरह से?
जी। नहीं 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 नहीं, यहाँ पे बंदरों का थोड़ा <laughs> जमावड़ा रहता है।
नहीं, लोग कह रहे थे कि बीजेपी वालों ने ये कर दिया।
नहीं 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 नहीं, बीजेपी कोई नहीं, बंदरों का है।
अच्छा,
यहाँ बीजेपी कुछ है नहीं, बीजेपी मतलब यहाँ जीरो है। अब आप पूरे विधानसभा में कहीं भी सर्वे कर लें जाके, भारतीय जनता पार्टी के जो पूरे पूरे गांव थे, ब्राह्मण हो चाहे वैश्य हो चाहे और भी राजपूत लोगों के रहे हों, आज पूरे पूरे के गांव जो समाजवादी पार्टी में माननीय akhilesh yadav और हमारे बीच में आने का काम करेंगे और पूरा का पूरा आशीर्वाद यहाँ की जनता ने मुझे दे रहा दे दिया है। यहाँ पर इस बार भारतीय जनता पार्टी की विधानसभा में छिबरामऊ में जमानत जब्त नहीं, जमानत जब्त होगी।
जमानत जब्त होगी, ये कहना है अरविंद सिंह यादव पूर्व विधायक हैं।
जी हाँ।
अब हम आपको तस्वीरों के जरिए दिखा रहे हैं कि किस तरीके से जो कार्यक्रम स्थल है, जो रैली स्थल है, वहाँ की किस तरह से तस्वीर यहाँ क्या तैयारियां हैं। कई सैकड़ों की तादाद में कुर्सियां लगाई गई हैं और समाजवादी पार्टी 2017 में, 2019 में बेहतर नहीं कर पाई है, लेकिन मजबूत सफाई खिला रहा है और ऐसे में akhilesh yadav का पूरा फोकस है कि कैसे भी एक बार फिर से यहाँ वही परफॉर्म करें जो पहले समाजवादी पार्टी करती आई है। और यही वजह है कि आज एक बड़ी रैली को वो संबोधित करेंगे और कप्तान सिंह चाहर, जो समाजवादी पार्टी के जो कहा जाए कप्तान सिंह यादव फाउंडर मेंबर रहे हैं, उनकी मूर्ति का अनावरण करेंगे और उनकी बेटे यहाँ से अरविंद सिंह यादव भी यहाँ से जीतते रहे हैं और ऐसे में 2022 में एक बार फिर से वो यहाँ से दावेदारी कर रहे हैं। कन्नौज से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।